राजस्थान, मध्यप्रदेश और 36 गड़ को नए नए मुख्यमंत्री मिल चुके हैं विधान सभाचुनाओं में बंपर जीव के बाद बीजेपी ने इन तीनों राज्यों में नए चेहरे को मुख्यमंत्री बनाया है जिनके नामों पर कोई दूर-दूर तक कयास नहीं लगा सकता था मुख्यमंत्रियों के नाम गोशित करते ही पाटी ने सभी को चौका दिया अब तीनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों को लेकर प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने पहली बार बात की है और उनोंने इशारों हूं इशारों में बता दिया कि यह कोई नए चेहरे नहीं है इंटर्वियू में तीनों राज्यों के मुखेमंत्रियों को लेकर बात की उन्होंने कहा, हमारे देश का एक दुरभाग्य रहा है कि जो लोग अपनी वाने से, अपनी बुद्धी से, अपने व्यक्तित्व से समाजिक जीवन में प्रभाब पैदा करते हैं, उनमें से एक बहुत बड़ा वर्ग, एक घिसी पिटी, बंदमान सिक्ता में जक्रा हुआ ह ये सिर्फ राजनीतिक शेतर तक ही सीमीत नहीं है, जीवन के सभी शेतरों में ये प्रविर्ती हमें परेशान करती है, जैसे किसी भी सेक्टर में कोई नाम अगर बड़ा हो गया, किसी ने अपनी ब्रैंडिंग कर दी, तो बाकी लोगों पर ध्यान नहीं जाता, चाहे वो क कितने ही प्रतिभाशाली क्यों ना हों, कितनी भी अच्छी काम क्यों ना करते हों, वैसा ही राजनीतिक शेतर में भी होता है, दुर्भागे से अनेक दर्शकों से कुछी परिवारों पर मीडिया का फोकस सबसे ज्यादा रहा है, इस वज़ह से नए लोगों की सचाही नहीं हो पाई, इसके कारण आपको कई बार कुछ लोग नए लगते हैं, लेकिन सचाही ये है कि वे नए नहीं होते, उनकी अपनी एक लंबी तपस्या होती है, अनुभव होता है, भाजपा तो एक काडर आधारित राजनीतिक दल है, संगठन के हर स्तर पर काम करते करते कारे करता कितने ही आगे पहुँच जाएं, लेकिन उनके भीतर का कारे करता हमेशा जगा रहता है, बता दें कि मध्य प्रदेश, राजस्थान और 36 गडविधान सवाचुनौव में जीत के बाद करीब एक हफते तक बीजेपी ने इन राज्यों में मुख्यमंत्री का आहलान नहीं किया था, ऐसे में करीब एक हफते तक रज्य से लेकर दिल्ली तक बैठको का दौर जारी रहा, और जब एक एक कर मुख्यमंत्रियों के नाम का आहलान किया, तो तीनों नाम एकदम नए थे, तीनों मुख्यमंत्री राश्ट्रिये स्वयम सेवक संग के करीब भी बताय जा रहे हैं, माना जा रहा है कि बीजेपी ने मध्यप्रदेश, राजस्थान, चत्यस गड़ में मुख्यमंत्रियों के जर्ये जातिगत सम्मिकरण भी साधे हैं, कहा जा रहा है कि पार्टी ने आगामे लोग सवाचुनाओं को देखते हुए इस तरह का फैसला मध्यप्रदेश में मोहनी आदब OBC वर्ग से आते हैं, जबकि राजस्थान में सामाने वर्ग से आने वाले भजनलाल शर्मा मुख्यमंत्री बनें, वहीं 36 गड़ में आदिवासी चेहरे विश्णु देव साय के हाथ में कमान सौपी गई है, यही नहीं तीनों राज्यों में दो-दो डिप्टी सीमबी बनाए गए, टाइम्स नौन अब भारत डिजिटल की रिपोर्ट